Hello everyone, study Utsav channel पे आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन जनरल मैथमेटिक्स का HSLC pre board examination 2023 का क्वेश्चन पेपर देखेंगे। इस क्वेश्चन पेपर के पार्ट वन में हम लोगों ने 20 एमसीक्यू को सोल्व किया था और इसके पार्ट टू में very short answer 25 question solve किया था। अगर यह दो वीडियो आप लोग अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लीजिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यदि पहली बार इस चैनल पे आए हैं या अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो इस क्वेश्चन पेपर के पार्ट वन में मैंने मैक्सिमम क्वेश्चंस, अ, एमसीक्यू के सोल्व कराए थे, पर कुछ क्वेश्चन मैं सोल्व नहीं कराया था। मैं सोचा आप लोग उसे सोल्व कर सकेंगे, बट कुछ स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट किया है कि प्लीज़ जो क्वेश्चन मैं छोड़ दिया था सोल्व कराना, जस्ट मैं उसका आंसर बता दिया था। तो स्टूडेंट्स का रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ उसे भी सोल्व करा दीजिए। तो चलिए, जो क्वेश्चन मैंने सोल्व नहीं कराया था उस क्वेश्चन को भी मैं सोल्व करा देता हूँ। तो question number three, Euclid's division lemma. देखिए यूक्लिड्स डिवीजन लेमा में क्या करते हैं हम लोग, ए में डिवाइड करते हैं किससे, बी से। तो क्वेश्चन आता है क्यू और रिमाइंडर आता है क्या, आर। तो ये जो ए है, इस ए इक्वल टू लिख सकते हैं B into Q, B Q plus R, B Q plus R. तो यह हो गया आपका यूक्लिड्स डिवीजन लेमा। ओके, और आर रिमाइंडर है तो रिमाइंडर क्या होगा, हम जिससे डिवाइड कर रहे हैं, बी से डिवाइड कर रहे हैं ना, तो आर का वैल्यू क्या होगा, बी से छोटा होगा। आर का वैल्यू क्या होगा, बी से छोटा होगा, बट जीरो से बड़ा होगा या जीरो के बराबर होगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए। अब क्वेश्चन नंबर एट देखिए, the pair of equations y equal to zero and y equal to minus seven has, इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, नो सॉल्यूशन। इसे डायरेक्ट आप इस तरह से समझ सकते हैं, y इक्वल टू जीरो क्या होता है, x axis, and y equal to minus seven क्या होता है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस। तो यह हो गया एक्स एक्सिस। ठीक है, मान लीजिए y इक्वल टू जीरो क्या हो गया, यह हो गया x axis, and y equal to minus seven, y equal to minus seven क्या हो गया, यहाँ आएगा सपोज, यह हो गया पैरेलल टू एक्स एक्सिस। तो this is x axis and this line y equal to minus seven, this is parallel to x axis. तो यह दो लाइन क्या हो गया, पैरेलल हो गया। जब यह दो लाइन पैरेलल हो गया तो क्या होता है, जब दो लाइन पैरेलल होता है तो इसका क्या होता है, नो सोल्यूशन। तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी, नो सोल्यूशन।
तो देखिए पहला जो इक्वेशन दिया हुआ है y equal to zero and दूसरा है y equal to minus seven, यह क्या है, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन है। तो y equal to zero, y equal to zero, देखिए y का वैल्यू अगर वन टू थ्री फोर होता है तो हम लोग पॉजिटिव मीन्स ऊपर की तरफ जाते हैं, और y का वैल्यू अगर minus one minus two minus three minus four तो नीचे की तरफ जाते हैं। बट y का वैल्यू जीरो है तो y का वैल्यू जीरो क्या यही होता है। तो y equal to zero that means यह हो गया x axis. Okay, y equal to zero is the line what x axis, and y equal to कितना है माइनस सेवन। तो देखिए minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven, यह पॉइंट, तो यह पॉइंट से जो लाइन जाएगा यह लाइन हो गया, यह लाइन क्या हो गया y equal to minus seven. तो this is line y equal to minus seven and this is the line y equal to zero, and this two line are parallel to each other. अगर यह दो लाइन क्या है पैरेलल है, तो हम लोग जानते हैं कि दो लाइन पैरेलल होता है तो क्या होता है नो सॉल्यूशन, और इसका फॉर्मूला भी होता है A one by A two equal to B one by B two not equal to C one by C two. ठीक है, दो लाइन अगर पैरेलल हो तो उसका यह फॉर्मूला होता है, और क्या होता है यह नो सॉल्यूशन होता है। ओके, सो इसका आंसर हो गया आपका ऑप्शन डी नो सॉल्यूशन। अब देखिए question number twelve, in figure triangle A D E is similar to triangle A B C, then C equal to what. यह दो, यह ट्रायंगल दिया हुआ है, ठीक है, इसमें वैल्यू भी दिए हुए हैं, और triangle A D E, A D E is similar to triangle A B C दिया हुआ है। तो सिमिलर ट्रायंगल, जब दो ट्रायंगल सिमिलर होता है तो साइड्स क्या होते हैं प्रोपोर्शनल। ठीक है, दो ट्रायंगल जब सिमिलर होते हैं तो इसके साइड्स क्या होते हैं प्रोपोर्शनल। तो हमें साइड्स प्रोपोर्शनल ले लेना है और वैल्यू पुट कर देना है, तो सी का वैल्यू हम निकाल सकते हैं। चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए triangle A D E similar triangle A B C, तो क्या हम लिख सकते हैं sides are proportional, A D, A D by A B equal to A E by A C equal to D E by D E by B C. ठीक है, फर्स्ट क्या लिए हम लोग फर्स्ट सेकेंड ए डी, तो यहाँ लेना पड़ेगा फर्स्ट सेकेंड ए बी, फिर फर्स्ट लास्ट ए ई, तो यहाँ लेना पड़ेगा फर्स्ट लास्ट ए सी, फिर लिए सेकेंड थर्ड डी ई, तो यहाँ भी लेना पड़ेगा सेकेंड थर्ड बी सी। अब क्या करेंगे हम लोग वैल्यू पुट करेंगे। ठीक है, अब देखिए ए डी का वैल्यू कितना है, ए डी का वैल्यू टू है, divide A B, A B का वैल्यू मीन्स पूरा ए से बी तक कितना होगा, this two and this three, तो टू प्लस थ्री पूरा ए से बी तक टू प्लस थ्री फाइव हो जाएगा, इक्वल टू ए ई, तो ए ई कितना है three, divide A C, A C नहीं है, ठीक है। सो अगर हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करें two into A C two A C equal to five three या फिफ्टीन, तो ए सी इक्वल टू कितना हो जाएगा fifteen by two, okay. But हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है ई सी, ठीक है। हमें क्या फाइंड करना है ई सी, तो ई सी फाइंड करना है, तो ई सी फाइंड करने के लिए क्या करना होगा, ए सी में से थ्री को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। पूरा ए सी में से अगर हम थ्री को माइनस कर देंगे तो ई सी मिलेगा। तो पूरा ए सी कितना है fifteen by two, fifteen by two से माइनस करना पड़ेगा कितना थ्री को, तो एलसीएम लेते हैं टू, तो ये हो गया फिफ्टीन माइनस, ठीक है, कुछ नहीं तो क्या वन है, तो टू वन वन का एलसीएम हो गया टू, ओके। सो टू थ्री जा सिक्स, फिफ्टीन माइनस सिक्स कितना हो गया nine, nine by two. So E C का वैल्यू कितना हो गया nine by two. So right answer क्या हो जाएगा nine by two. Question number thirteen देखिए, which of the following point is nearest to X axis. तो जब भी बोलेगा nearest to, to X axis means हमें वाई का वैल्यू देखना है, ठीक है, वाई का सबसे लोएस्ट वैल्यू देखना है। तो यहाँ देखेंगे हम लोग नियरेस्ट टू एक्स एक्सिस के लिए वाई का सबसे कम वैल्यू कहाँ है। यहाँ वाई का वैल्यू टू है, यहाँ वाई का वैल्यू फोर है, यहाँ टू है और यहाँ वन है। सो वाई का वैल्यू वन सबसे लोएस्ट है। सो आपका आंसर क्या हो जाएगा, option D is the right answer, ठीक है। चलिए इसे हम लोग ग्राफ में प्लॉट करके देखते हैं। तो चलिए फर्स्ट जो ऑप्शन दिया हुआ है इसे प्लॉट करते हैं। एक्स का वैल्यू माइनस फोर दिया है, so minus four, minus one, minus two, minus three, minus four, और वाई का वैल्यू माइनस टू दिया है, तो वाई का वैल्यू माइनस के लिए नीचे माइनस वन, माइनस टू। तो देखिए यह पॉइंट है, यह पॉइंट एक्स एक्सिस से कितना डिस्टेंस पे है, वन टू, टू के डिस्टेंस पे है। यहाँ देखते हैं एक्स का वैल्यू जीरो, देखिए एक्स का वैल्यू जीरो यहाँ होता है, और वाई का वैल्यू कितना है माइनस फोर, तो माइनस फोर नीचे जाना होगा, minus one, minus two, minus three, minus four. तो यह पॉइंट, यह पॉइंट एक्स एक्सिस से one two three four unit के डिस्टेंस पे है। यहाँ दिया है फोर कॉमा टू, एक्स का value four, one two three four, X का वैल्यू फोर, वाई का वैल्यू टू दिया है वन टू। सो यह पॉइंट जो है एक्स एक्सिस से वन टू के डिस्टेंस पे है। यहाँ दिया है माइनस फोर, एक्स का value minus four, minus one, minus two, minus three, minus four, और वाई का वैल्यू कितना दिया है माइनस वन, तो माइनस वन के लिए कहाँ जाना होगा नीचे, ये हो गया माइनस वन। तो यह पॉइंट एक्स एक्सिस के डिस्टेंस पे कितना पे है, वन के डिस्टेंस पे है, तो सबसे करीब ए हुआ पॉइंट। बाकी सब देखिए, यह टू यूनिट पे डिस्टेंस पे था, यह फोर यूनिट के पे था डिस्टेंस पे, यह टू यूनिट पे था, बट यह जो पॉइंट है एक्स एक्सिस से सबसे नियरेस्ट है, इसलिए option D is the right answer. Question number fourteen देखिए, distance of the point four comma seven from Y axis. यह जो पॉइंट है इस पॉइंट का डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस, तो वाई एक्सिस से जो डिस्टेंस होता है वह क्या होता है, एक्स का वैल्यू होता है। तो जब भी क्वेश्चन बोलेगा डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस तो हम क्या देखेंगे, एक्स का वैल्यू। एक्स का वैल्यू कितना है, फोर, तो आंसर हो जाएगा आपका option B four unit. Okay, answer हो गया ऑप्शन बी फोर यूनिट। चलिए इसे ग्राफ में प्लॉट करके देखते हैं हम लोग। तो देखिए पॉइंट दिया हुआ है क्या, फोर कोमा सेवन, तो एक्स का value four, one two three four, Y का वैल्यू कितना है seven, one two three four five six seven, यह पॉइंट हो गया। तो यह जो पॉइंट है यह वाई एक्सिस से कितना डिस्टेंस पे है, वाई एक्सिस ए डिस्टेंस पे है, इतना डिस्टेंस पे वाई एक्सिस से, यह डिस्टेंस कितना है देखिए, ये इसके बराबर है one two three four, four unit, तो आंसर हो गया आपका फोर यूनिट। ओके, तो जब भी बोलेगा distance from Y axis, Y axis से इस पॉइंट का डिस्टेंस, तो वाई एक्सिस डिस्टेंस का मतलब एक्स का वैल्यू, एक्स का वैल्यू कितना है फोर, सो आंसर हो गया आपका four unit. Question number fifteen देखिए, value of sec forty plus tan forty into sec forty minus tan forty. तो चलिए इसे सोल्व करते हैं। तो देखिए sec forty plus tan forty into sec forty minus tan forty, यह इस तरह से फॉर्मूला के रूप में हो रहा है, a plus b into a minus b. तो हम लोग जानते हैं a plus b into a minus b का फॉर्मूला होता है a square minus b square. तो इसी फॉर्मूला के आधार पर यहाँ क्या हो जाएगा, a plus b into a minus b क्या हो जाएगा, a square minus b square. अब देखिए यह क्या हो गया, sec square theta minus tan square theta. याद रखिएगा sec square theta minus tan square theta यह आइडेंटिटी है और इसका वैल्यू वन होता है, ठीक है। Sec square theta minus tan square theta equal to कितना होता है, वन। थीटा सेम होना चाहिए, थीटा थीटा या ए ए या बी बी या थर्टी डिग्री थर्टी डिग्री या फोर्टी डिग्री फोर्टी डिग्री, ठीक है, दोनों सेम होना चाहिए। तो sec square forty degree minus tan square forty degree दोनों सेम है, तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा इसका आंसर। तो जिस तरह से sec square theta minus tan square theta equal to one हुआ, इस तरह से और भी आइडेंटिटी है उसे आप लोग लर्न कर लीजिएगा। Sine square theta plus cos square theta equal to one, ठीक है।
और एक और होता है cosec square theta, cosec, cosec square theta minus cot square theta equal to one, C O S E C, cosec square theta minus cot square theta equal to one, ठीक है। अगर इसी फॉर्मूला को उल्टा दे दिया, पहले कॉट दिया बाद में cosec, cot square theta minus cosec square theta, तो क्या हो जाएगा माइनस वन। तो इसलिए फॉर्मूला का क्रम भी याद रखना होगा, पहले होता है कोसेक बाद में होता है cot, cosec square theta minus cot square theta. यहाँ भी देखिए पहले होता है सेक बाद में होता है tan, sec square theta minus tan square theta. अगर इसी में अगर टेन को आगे कर दिया जाए, क्वेश्चन अगर दे दिया एग्जाम में tan square theta minus sec square theta, अगर इस फॉर्मूला को उल्टा दे दिया, पहले टेन और बाद में सेक, तो क्या हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, इसका वैल्यू माइनस वन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, P A and P B are two tangents from P to a circle with centre O, angle A P B eighty degree, then angle A O B, angle A O B हमें फाइंड करना है। चलिए सोल्व करते हैं। तो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि यह एक सर्कल है, सेंटर इसका ओ है, पी ए पी जो है एक एक्सटर्नल पॉइंट है, and P A and P B, P A and P B are two tangents, P A and P B are two tangents from point P, okay. और angle A P B, A P B यह एंगल दिया हुआ है कितना एटी डिग्री। हमें फाइंड करना है एंगल ए ओ बी, यह एंगल हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो देखिए हम जानते हैं कि रेडियस टेंजेंट पे क्या होता है परपेंडिकुलर, तो यह एंगल हो गया नाइन्टी हो गया, ये भी रेडियस है और यह टेंजेंट है तो परपेंडिकुलर होगा, तो ये भी नाइन्टी हो गया, तो यह नाइन्टी हो गया, यह नाइन्टी हो गया और यह एटी दिया हुआ है और हमें यह एंगल फाइंड करना है। हम जानते हैं कि एक क्वाड्रिलेटरल में फोर एंगल्स होते हैं और चारों एंगल प्लस करके कितने होते हैं three sixty. That means angle A plus angle P plus angle B plus angle O, यह चारों एंगल प्लस करके कितना होगा थ्री सिक्सटी। तो थ्री सिक्सटी में से थ्री सिक्सटी में से अगर यह तीनों एंगल को माइनस कर देंगे तो यह एंगल ओ निकल जाएगा। तो थ्री सिक्सटी में से ninety plus ninety plus eighty, ninety plus ninety plus eighty, यह तीनों एंगल को प्लस करके थ्री सिक्सटी में से माइनस कर देंगे तो एंगल ए ओ बी निकल जाएगा, एंगल ए ओ बी निकल जाएगा, ठीक है। तो थ्री सिक्सटी माइनस इन तीनों को प्लस करें कितना आएगा टू सिक्सटी, तो 360 में से 260 माइनस करें कितना बचेगा, 100 डिग्री। सो इसका राइट आंसर हो गया 100 degree, option D. Option D 100 degree is the right answer. अब क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, if the perimeter and the area of a circle are numerically equal, अगर पेरीमीटर और एरिया दोनों इक्वल होता है सर्कल के लिए, then the radius of circle, radius of circle कितना होगा। तो चलिए सोल्व करके देखते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि perimeter of circle and area of circle दोनों इक्वल है। तो पेरीमीटर ऑफ सर्कल का फॉर्मूला होता है टू पाई आर और एरिया ऑफ सर्कल का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर। अब देखिए two pi r equal to pi r square को लिख सकते हैं आर इंटू आर। अब देखिए यह आर से यह आर कैंसिल हो गया, यह पाई से पाई कैंसिल हो गया, सो यहाँ बच गया टू और यहाँ बच गया आर। तो रेडियस का वैल्यू कितना आ गया टू। सो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। आंसर क्या होगा, बी टू। अब क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, if surface area of cube, यहाँ सर्कल दिया हुआ था, रॉन्ग है, सर्कल नहीं होगा, क्या होगा, क्यूब होगा। Surface area of cube is 600 metre square, then length of each side. Surface area of cube दिया हुआ 600 और इसका हमें साइड निकालना है। चलिए इसे सोल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन में दिया हुआ है surface area of cube 600। Surface area of cube क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर होता है या सिक्स एल स्क्वायर। कोई कोई सिक्स एल स्क्वायर लिखते हैं या कोई कोई सिक्स ए स्क्वायर लिखते हैं, दोनों राइट है, जहां ए या एल क्या है, साइड ऑफ क्यूब। तो सरफेस एरिया ऑफ क्यूब हो गया six A square equal to six hundred दिया हुआ है, ठीक है। तो यह सिक्स से कैंसिल करेंगे तो कितना आएगा, हंड्रेड आएगा। So A square equal to hundred. अब हम स्क्वायर को रिमूव करेंगे तो यहाँ स्क्वायर रूट लग जाएगा, A equal to square root of hundred. So A equal to और हंड्रेड का स्क्वायर रूट, हंड्रेड कितना का स्क्वायर होता है, टेन का। सो यहाँ कितना हो जाएगा, टेन। देयरफॉर इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी टेन मीटर। तो इस तरह से इस वीडियो में इतना ही। आई होप यह वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.